नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GYAN GANGA चैनल पर। हिंदू पंचांग के अनुसार एक माह को 30 दिनों में बांटा गया है। इन 30 दिनों को दो दो पक्षों में बांटा जाता है, जिसमें 15 दिन के एक पक्ष को Shukla paksha कहते हैं और बाकी बचे 15 दिन को Krishna paksha कहा जाता है। चंद्रमा की कलाओं के ज्यादा और कम होने को ही शुक्ल और Krishna paksha के नाम से जाना जाता है। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि मई 2024 में Shukla paksha और Krishna paksha की तिथियां क्या रहेंगी, दिन व दिनांक क्या रहेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो आगामी Shukla paksha और Krishna paksha की तिथियों की जानकारी प्राप्त करने के लिए आज ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। पूर्णिमा और अमावस्या के बीच वाले भाग को हम Krishna paksha कहते हैं। जिस दिन पूर्णिमा तिथि होती है उसके अगले दिन से Krishna paksha की शुरुआत हो जाती है, जो अमावस्या तिथि के आने तक पंद्रह दिनों तक रहती है। मान्यता है कि जब भी Krishna paksha होता है तो उस दौरान कोई भी शुभ काम करना उचित नहीं होता। मई 2024 में Krishna paksha एक मई से आठ मई तक रहेगा। एक मई दिन बुधवार को है बैसाख कृष्ण सप्तमी तिथि और आठ मई दिन बुधवार को है बैसाख कृष्ण अमावस्या तिथि। इसके पश्चात 24 मई से 31 मई तक Krishna paksha रहेगा। 24 मई दिन शुक्रवार को है ज्येष्ठ कृष्ण प्रतिपदा तिथि और 31 मई दिन शुक्रवार को है ज्येष्ठ कृष्ण अष्टमी तिथि। अमावस्या और पूर्णिमा के बीच वाले भाग को हम Shukla paksha कहते हैं। अमावस्या के बाद के पंद्रह दिन को हम Shukla paksha कहते हैं। इस समय में चंद्रमा बलशाली होकर अपने पूरे आकार में रहता है। यही कारण है कि कोई भी शुभ काम करने के लिए इस पक्ष को उपयुक्त और सर्वश्रेष्ठ माना जाता है। 9 मई से 23 मई तक Shukla paksha रहेगा। 9 मई दिन गुरुवार को है वैशाख शुक्ल प्रतिपदा तिथि और 23 मई दिन गुरुवार को है वैशाख शुक्ल पूर्णिमा तिथि। मेरे वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ।